सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सबका the ZORAWAR CLASSES में। और ये आज के क्वेश्चंस आप लोगों की प्रॉब्लम्स भी हैं, कुछ प्रीवियस पेपर्स के क्वेश्चंस भी हैं और बहुत सारे जो बाकी मिक्स चैप्टर जो नहीं टच हो पा रहे थे उनसे भी लेने की कोशिश करी है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, a dealer sells an article at a profit of one by fourth of the cost. जो भी कॉस्ट है उसके वन बाई फोर वो प्रॉफिट अर्न कर रहा है। ओके, तो हमें क्या करना पड़ेगा, लेट कॉस्ट को हमें लेट करना पड़ेगा, लेट कॉस्ट। अब देखिए अगर मैं वन लेट करता हूँ, सपोज मैंने वन लेट किया तो वन का वन बाई फोर कितना हो जाएगा, पॉइंट टू फाइव हो जाएगा। मीन सेलिंग प्राइस क्या आएगा, वन पॉइंट टू फाइव आएगा। ये पॉइंट्स को लेने से हमें बचना है, तो हम इसके मल्टीपल्स में ले सकते हैं। हम क्या ले सकते हैं, चार ले लेंगे तो चार का वन बाई फोर क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, या सोलह ले लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। ठीक है, तो मैं ले लेता हूं let the cost be sixteen, तो सेलिंग प्राइस क्या आ गया, ट्वेंटी आ गया, क्योंकि सिक्सटीन का वन बाई फोर कितना आ गया, फोर हो गया, तो फोर का profit mean selling price is twenty. अब अगली स्टेटमेंट कहता है, यहाँ पे हम चार या पांच भी ले सकते थे, बट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे सिक्सटीन एंड ट्वेंटी लिया है, वो आपको अभी समझ में आ जाएगा। कहता है had he sold it at a profit of one by four, अगर उसने वन बाई फोर प्रॉफिट पर बेचा होता तो उसको पचास रुपए ज्यादा का फायदा होता। अभी वो कितने के प्रॉफिट पे बेच रहा है, फोर के प्रॉफिट पर बेच रहा है। अब देखिए मैंने क्यों लिया ट्वेंटी लेने का रीजन अब समझ में आ जाएगा, क्योंकि मैं फाइव का वन बाई फोर करूंगा फिर से वो पॉइंट में आएगा, जबकि मैं इस ट्वेंटी का वन बाई फोर करूंगा तो ये कितना आ जाएगा, एग्जैक्ट फिगर आ जाएगा। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कॉस्ट तो हमारी सिक्सटीन ही है, सेलिंग प्राइस ट्वेंटी है। अगर वो पांच रुपए प्रॉफिट पर बेचता, किस क्या कहा है, sold it at a profit of one by fourth of the selling price, he would have gained rupees fifty more. तो चार की बजाय वो पांच रुपए प्रॉफिट में बेच रहा होता तो न्यू सेलिंग प्राइस क्या आ गया, बीस की बजाय इक्कीस आ जाता, क्योंकि पहले चार के प्रॉफिट में तो बीस था, पांच के प्रॉफिट में इक्कीस आ जाता। तो उस जो उसने जो गेन कितना किया होता, फिफ्टी गेन किया होता। अब देखिए यहां पे हमारे पास क्या है, सोलह में बेच करके, सोलह में खरीद के पहले वो बीस में बेच रहा था, अब वो इक्कीस में बेच रहा है, तो कितने रुपए गेन कर रहा है, एक रुपीस गेन कर रहा है। तो पचास रुपये गेन करने के लिए कितना होगा, जस्ट इसका फिफ्टी टाइम्स हो जाएगा, तो वो फिफ्टी रुपीस गेन कर लेगा। ओके, तो इसका पचास टाइम्स कितना हो जाएगा, हम इसका फिफ्टी टाइम्स कर देते हैं, सोलह पंजे अस्सी, आठ सौ will be the required answer. अब देखिए अब हम इसको चेक भी कर लेते हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस को करने का सबसे अच्छा तरीका हमारा ऑप्शन से रहता है। ओके, अब देखिए ऑप्शन से कैसे करेंगे, अगर ये आठ सौ ही है, आठ सौ को ही हम लेकर के देखते हैं, तो आठ सौ लिया तो क्या आ जाएगा, आठ सौ का वन बाई फोर्थ यानी कि दो सौ, 800 का वन बाई फोर कितना आ जाएगा? 200 आ जाएगा। मीन्स वो 800 की चीज कितने में बेच रहा था? हजार में। अब उसने कहा कि सेलिंग प्राइस के वन बाई फोर पर बेचे, तो सेलिंग प्राइस का वन बाई फोर कितना आ जाएगा? ये वो ढाई सौ आ जाएगा। अब आप देख सकते हैं पहले 200 का प्रॉफिट हो रहा था, अब कितने का प्रॉफिट हो रहा है? ढाई सौ का। कितने का हो गया? पचास रुपये ज्यादा हो गया। तो हमारा यहाँ पर option number C is correct. One more thing, जिस बच्चे ने क्वेश्चन भेजा था उसने आंसर इसका 600 दे रखा है। ओके, तो it's, it may be possible कि भाई मैंने क्वेश्चन को कुछ गलत समझ लिया हो या और कुछ भी हो सकता है। तो, uh, as I always say, healthy critique is always welcome. Uh, मैं भी ह्यूमन बीइंग हूँ, गलतियाँ मेरे से भी हो सकती हैं, तो आप लोग गलती पकड़े अगर है तो, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें। जो भी होगा हम लोग फिर से डिस्कस करेंगे, because it happens. क्योंकि हम देखिए ये चीज़ें मैं यहाँ पे इसलिए डिस्कस कर सकता हूँ क्योंकि आप सभी टीचर्स हैं और इन फ्यूचर आप लोग चाहे कितनी भी कोशिश कर लें, एक माइनर माइनर मिस्टेक्स होनी ही होनी है। ओके, तो आ, ये चीज़ें होती है, it's a part of life, तो हमें इसको डील करना, एक्सेप्ट करने में कोई बुराई भी नहीं है। ठीक है, अगर आपके साथ ऐसा होता है बच्चे, आपने कुछ गलत कर दिया है, तो ये नहीं कि अपनी ईगो में ना मन्ना जो कराया वो ठीक है, नहीं, ऐसा नहीं। गलत कराया, ओके, एक्सेप्ट करो, उसको ठीक कर दो। गलती करके उसको ठीक कर ना करना, ये सबसे बड़ी गलती है। अगला प्रश्न है, कहता है a trader allows a discount of ten percent on marked price. Okay, अब मार्क्ड प्राइस क्या होता है? This is the price which price tag कह सकते हैं हम लोग इसको। ठीक है, तो टेन परसेंट का डिस्काउंट देता है मार्क प्राइस पे और वो सत्रह प्रतिशत प्रॉफिट अभी भी अर्न कर लेता है। तो कहता है what will be the profit had the trader sold the good at mark price. Okay, हम लोग क्या करते हैं, मार्क प्राइस मान लिया हंड्रेड, तो डिस्काउंट देने के बाद उसने कितने में बेचा, नाइन्टी में बेचा। ये क्या आ गया, नाइन्टी इज सेलिंग प्राइस। अब जो भी कॉस्ट प्राइस रहा होगा, सेलिंग प्राइस कैसे आता है, अगर प्रॉफिट हुआ है तो वो टोटल हंड्रेड परसेंट वो, फिर उसका उतने ही परसेंट प्रॉफिट, तो ये सत्रह प्रतिशत प्रॉफिट है, मीन्स ये जो नाइन्टी है वो कॉस्ट प्राइस के एक सौ सत्रह प्रतिशत के बराबर है। कॉस्ट प्राइस का सीपी का वन हंड्रेड सेवनटीन परसेंट बराबर होगा किसके, नाइन्टी के। ये वाली बात आ गई समझ में, क्योंकि ये मार्क प्राइस है, ये मार्क प्राइस है, टेन परसेंट का डिस्काउंट यानी टेन का डिस्काउंट, तो सेलिंग प्राइस हो गया नाइन्टी। अब कह रहा है कॉस्ट प्राइस का सत्रह प्रतिशत प्रॉफिट है, तो कॉस्ट प्राइस का अगर हंड्रेड सेवनटीन परसेंट निकाल देंगे तो वो क्या आ जाएगा, सेलिंग प्राइस आ जाएगा जो कि नाइन्टी है। यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, कॉस्ट प्राइस निकाल सकते हैं। तो ninety into hundred upon one one seven, ये आ जाएगा तेरह निम्मा एक सौ सत्रह मीन्स थाउजेंड अपॉन थर्टीन। ये क्या आ गया, सीपी आ गया। अब आगे प्रश्न देखते हैं, कहता है What will be profit had the trader sold good at marked price. अब खरीदा इतने में, बेच वो इतने में रहा था, पर अब वो क्या कह रहा है कि अगर वो इतने में ना बेच के इतने में बेचता तो कितने प्रतिशत का प्रॉफिट होता, क्योंकि डिस्काउंट ना देने का मतलब इतने पे बेच रहा है, खरीदा इतने में, बेच इतने में रहा है, तो हम क्या निकाल लेंगे, प्रॉफिट निकाल लेंगे। तो प्रॉफिट कितना आ जाएगा, ये तेरह सौ, अगर इससे लेंगे तो ये तेरह सौ माइनस हजार बटे में तेरह, यानी कि तीन सौ बटे में तेरह, ये क्या हो जाएगा, प्रॉफिट। हमें प्रॉफिट परसेंट निकालना है तो प्रॉफिट अपॉन सीपी, तो सीपी कितना आ रखा है हमारा, thousand upon thirteen multiply by hundred, बस इसको सॉल्व कर दो। ये यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो, इस एक जीरो से ये एक जीरो, तो thirty percent means option number A will be correct. अगला प्रश्न देखते हैं। कहते हैं मनोज दो रेडियो, ओके यहाँ पे ये मेरे से थोड़ी क्वेश्चन में गलती हुई है, ये भी एक प्रॉब्लम ही है बच्चों की। ओके ये इसका इंग्लिश रह गया है। ओके चलिए मैं क्वेश्चन ही समझा दे रहा हूँ। कह रहा है कि भाई दो radio, Manoj bought two radios for sixty four hundred, those were in English, Manoj bought two radios for sixteen hundred and he is selling these two radios. On one he is gaining 25% profit and on another he is gaining 25% loss. If their selling price is equal, what will be the selling price of both? दोनों का सेलिंग प्राइस हमें निकालना है। अब देखिए हमें क्या समझना है, चौंसठ सौ रुपये में दोनों उसने खरीदा है, ये आप लोग इसको, ये क्वेश्चन रह गया था, ओके सिक्सटी फोर हंड्रेड में उसने दो रेडियो खरीदे हैं, एक पे वो 25% का, क्योंकि क्वेश्चंस आपके पास ऐसे आएँगे काफी, तो इसका मतलब क्या है कि एक को उसने कम में खरीद करके वो ज्यादा में बेच रहा है, तभी तो सेलिंग प्राइस इक्वल आने का मतलब क्या है कि एक को कम में खरीद के ज्यादा में बेच रहा है, दूसरे को ज्यादा, बट दोनों का टोटल कितना आना चाहिए, सिक्सटी फोर हंड्रेड आना चाहिए। बेसिक से करेंगे तो एक को एक्स मानना पड़ेगा, दूसरे को सिक्सटी फोर हंड्रेड माइनस x मानना पड़ेगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक को पच्चीस प्रतिशत लाभ पर, तो इसको किसी को भी पच्चीस प्रतिशत लाभ पर कर दो, दूसरे को पच्चीस प्रतिशत हानि पर, तो ये चौसठ सौ माइनस एक्स का पिछहत्तर प्रतिशत, ये क्या आ गया, ये सेलिंग प्राइस आ गया, क्योंकि लाभ और ये, ये दोनों क्या है, इक्वल है, तो यहाँ से ही हमारी ये इक्वेशन बन जाएगी, आप इसे सॉल्व कर लेंगे। ये तो लॉन्ग ट्रिक हो गई, एक्स की वैल्यू आएगी जो भी आएगी आप वहाँ से निकाल सकते हैं। अब हमें इसको शॉर्ट ट्रिक से कैसे करना वो समझना है। देखिए एक को 25% लाभ पर बेचा जा रहा है, यानी कि जो भी सेलिंग प्राइस है सी पी वन और सी पी टू का हमें रेशियो निकालना पड़ेगा। तो हम उन दोनों का रेशियो निकाल लेते हैं। हम कैसे निकालेंगे? C P of one is to C P of two. अब जैसा कि ये देखिए चैप्टर में मैंने ये एक्सप्लेन कर रखा है इसका कंसेप्ट, तो जो बच्चे आ, जो बच्चे मतलब जिन्होंने नहीं देखा तो वो कंसेप्ट वहाँ से देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे इसको कैसे लेते हैं, ये 25 सी पी ऑफ वन हो जाएगा, 75 25% लॉस मीन्स ये 75% हो जाएगा, ये 25% प्रॉफिट मीन्स ये 125 हो जाएगा। अब इन दोनों का रेशियो क्या आ गया, थ्री is to five. Okay, तो हम अब यहाँ पे इसी रेशियो में इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। तो प्रत्येक का विक्रय मूल्य पूछा है, तो पहले तो हम यहाँ पे क्रय मूल्य का रेशियो आ गया, यहाँ पे हम क्रय मूल्य निकाल लेते हैं, तो ये थ्री बाई एट आ जाएगा, अट्ठू अट्ठू चौंसठ सौ मीन्स एक आ गया आठ तिया चौबीस और दूसरा आ गया आठ पंजे चालीस, मीन्स चौबीस सौ और चार हजार। अगर प्रश्न में पूछा होता कि दोनों का क्रय मूल्य क्या है, तो एक का क्रय मूल्य आता चौबीस सौ, दूसरे का क्रय मूल्य आता चार हजार। अब इसने कहा कि विक्रय मूल्य कितना होगा, तो देखो ये भी काफी आसान है। इसने कहा पच्चीस प्रतिशत लाभ, तो इसका चौबीस सौ का पच्चीस प्रतिशत लाभ कितना हो जाएगा, आ, तो छह चौक चौबीस सौ, चौबीस सौ का पच्चीस प्रतिशत लाभ मीन्स एक सौ पच्चीस प्रतिशत निकालना है, मीन्स पांच बटे चार, तो ये चार छह चौबीस सौ, छह पंजे तीस, तीन हजार आ गया। अगर यहां से देखें तो चार हजार का पच्चीस प्रतिशत लॉस है, यानी कि इसका कितना निकालना पड़ेगा, तीन बटे चार निकालना पड़ेगा, ये हजार और मल्टीप्लाई बाई तीन, तो ये तीन हजार। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर क्या आ गया, इसने कहा था कि विक्रय मूल्य समान है, तो विक्रय मूल्य देखो समान आ गया। और अब वो बात आपको क्लियर भी हो गई होगी कि दोनों में से एक बच्चे का प्रश्न ये भी था कि एक पे लाभ कमा रहे एक पे हानि कमा रहे, चौसठ सौ में कैसे हो सकता है। तो इसका मतलब है कि उन दोनों के क्रय मूल्य में डिफरेंस है, वो उसने क्या कर दिया, दोनों का टोटल करके दे रखा है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न कहता है a trader earns 36% profit after allowing 15% discount. What will be the percent profit when it does not allow the discount? तो जैसा कि हम लोग इसमें करते हैं हमेशा 100 से लेट कर लेते हैं आफ्टर अलाउंग 15% डिस्काउंट। तो लेट हम लोगों ने 100 कर लिया लेट, तो 15% डिस्काउंट मीन्स 15 का डिस्काउंट दे दिया, 85 में वो बेच रहा है। ओके, एटी फाइव में बेच के वो 36% का प्रॉफिट अर्न कर रहा है। मीन्स जो भी सीपी रहा होगा, सीपी के 136% के बराबर क्या होगा, 85 होगा। यहाँ से वाली बात क्लियर हो गई। तो सीपी हम यहाँ से निकाल सकते हैं, जैसा कि प्रीवियस क्वेश्चंस में करा था वैसा ही है ये। तो 85 मल्टीप्लाई बाई 100 अपॉन में ये 136, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, सत्रह पंजे पिचासी, पाँच सौ बटे आठ, तो ये क्या आ जाएगा, आठ छः अड़तालीस, दो बीस, आठ दूनी सोलह, आठ पंजे चालीस। अब देखिए यहाँ पे क्या समझ में आया कि साढ़े बासठ की चीज जब हम पिचासी में बेच रहे हैं, साढ़े बासठ ये हमारा कॉस्ट प्राइस है। अब इस साढ़े बासठ की चीज को हम 85 में बेच रहे हैं तो हमारा प्रॉफिट कितना है, 36% हमारा प्रॉफिट है। अब वो कहता है कि when it does not allow discount, तो डिस्काउंट नहीं अलाउ करने का मतलब ये चीज हमें कितने की बेचनी है, 100 की बेचनी है। तो साढ़े बासठ की चीज अब जब 100 में बिकेगी तो कितने का प्रॉफिट होगा, साढ़े सैंतीस का, बासठ सात सत्तर, हाँ साढ़े सैंतीस का प्रॉफिट होगा। तो प्रॉफिट परसेंट पूछा है तो साढ़े सैंतीस का प्रॉफिट किस पर, साढ़े बासठ पर, तो 62.5 इसकी मल्टीप्लाई हो जाएगी 100 से, ये आ जाएगा बारह तिया छत्तीस, बारह पंजे साठ, ये पाँच से बीस, तो बीस तिया साठ, sixty percent means option number B will be correct. Next question is, कहता है the simple interest and compound interest. ये क्वेश्चन पहले हो चुका है बट एक बच्चे की प्रॉब्लम थी इसलिए मैं इसको दोबारा करा रहा हूँ। कह रहा है simple interest and compound interest for a certain sum of money is 600 and 648 respectively. देखिए सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट की प्रॉपर्टी की for the first year, first year के लिए एसआई सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट बराबर होता है, क्योंकि प्रिंसिपल दोनों के बराबर होते हैं। जो प्रिंसिपल ऐड होता है वो सेकेंड ईयर की स्टार्टिंग में ऐड हो जाता है और सिंपल इंटरेस्ट प्रत्येक ईयर का इक्वल होता है। तो यहाँ पे दिया है इसने 600 मीन्स एसआई जो होगा 300 और 300 होगा, रिस्पेक्ट फॉर 2 इयर्स है तो ये 300 एंड 300 होगा। जो सीआई होगा वो पहले साल के लिए 300, दूसरे साल के लिए 300 प्लस 48। अब इसने पूछा है रेट ऑफ इंटरेस्ट। अब देखो ये जो 48 बढ़ा ये किसकी वजह से बढ़ा, ये क्योंकि अगले साल प्रिंसिपल में ये 300 ऐड हो गया होगा, तो ये 48 300 का कितने प्रतिशत है, 16% है। तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया वो हमारा 16% will be the required answer. Option number C is correct. Next question कहता है the sum of three numbers is 106। Okay, the ratio of first two is five is to six and the ratio of second to third is nine is to ten. Find the second number. देखिए तो हमें पहले क्या करना पड़ेगा, इसमें तीनों का रेशियो निकालना पड़ेगा। फर्स्ट और सेकंड का दिया हुआ है फाइव इज टू सिक्स, सेकंड और थर्ड का दिया हुआ है नाइन इज टू टेन। तो कैसे निकालते हैं तीनों का रेशियो, पहले ये मल्टीप्लाई, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, देख सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर और सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी। ये किससे जा रहे हैं, तीन से जा रहे हैं, तो पंद्रह तीये अठारह तीये और ये बीस तीये, पंद्रह अठारह और बीस का रेशियो आ गया इन तीनों में, ए जो तीनों नंबर्स हैं, फर्स्ट नंबर, सेकंड नंबर और थर्ड नंबर में।
अब इसने कहा कि तीनों का सम कितना है, 106 है, तो हम क्या करते हैं, जिस रेशियो में दिया रहता है उसी रेशियो में लेट कर लेते हैं। तो पंद्रह एक्स, अठारह एक्स और बीस एक्स बराबर कितना हो गया, अगर इन तीनों को जोड़ेंगे तो ये किसके बराबर दिया हुआ है, 106 के। तो यहाँ से कितना आ गया, बीस, दस, तीस, चालीस, पचास और तीन तिरपन, मीन्स तिरपन x equals one zero six. X की वैल्यू क्या आ गई, दो आ गई। ये हमारा बी की वैल्यू कितनी थी, अठारह एक्स थी। Find the value of second number, second number is अठारह एक्स, एक्स की वैल्यू दो, मीन्स अठारह दूनी छत्तीस। Option number A is correct. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the line chart shows the annual food grain production for a country. For how many years was the production higher than the average production for the period? तो हमें क्या करना है, जल्दी से इसका एवरेज निकाल लेना है। तो एवरेज कैसे निकलेगा, दो सौ, तीन सौ पचास, अस्सी, चार सौ, पाँच सौ अस्सी, आठ से चौदह, चालीस, सात सौ चालीस, आठ सौ चालीस। क्या मैं सही हूँ? तो इन सब का टोटल आ गया हमारा वन ज़ीरो टू ज़ीरो। एवरेज निकालने के लिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः से हमें डिवाइड करना पड़ेगा। सत्रह छः एक सौ दो मीन्स वन सेवेंटी आ गया। पूछा क्या है, for how many years was the production higher than the average production. तो एवरेज प्रोडक्शन से हायर ये एक सौ अस्सी एक साल, दो साल और ये तीन साल। तो हम ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन क्या है। ओके, तो यहाँ पर हमारा ये ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा क्योंकि तीन ईयर्स दिया हुआ है और हमारा उसमें टेबल के अकॉर्डिंग तीन साल आया। अगला प्रश्न है, कहता है X took a loan of one two five double zero with a simple interest for as many years as the rate of interest. Means जितने साल के लिए लेता है उतना ही रेट ऑफ इंटरेस्ट है। मीन्स प्रिंसिपल हमें दिया गया है बारह पाँच सौ, रेट अगर x है तो टाइम भी क्या है, x है। अगर ये दो है तो ये भी दो है, ये पांच है तो ये भी पांच है, ठीक है। इसको भी देखिए हम लोग ऑप्शन से बड़ी आसानी से कर सकते हैं। ओके, जैसे पहले ऑप्शन से ही बताता हूं, यहाँ पे हम लोग बेसिक बाद में करेंगे। कह रहा साढ़े बारह हजार का इंटरेस्ट कितना है, अठारह हजार है। ओके, तो साढ़े बारह हजार का अगर यहाँ पे देखो तो बारह प्रतिशत अगर टाइम है तो उसने इंटरेस्ट है और टाइम भी उसने बारह ही हो जाएगा, मीन्स एक सौ चवालीस प्रतिशत हो गया। ओके, एक सौ चवालीस प्रतिशत हुआ तो साढ़े बारह हजार का एक सौ चवालीस प्रतिशत लगभग बारह और चवालीस को अगर हम पचास प्रतिशत के मान लें तो ये अठारह हजार के करीब आ रहा है। मीन्स ये हमारा आंसर हो सकता है, ठीक है। और कोई सा सिक्सटीन को चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि दो सौ छप्पन परसेंट हो जाएगा। ओके, ग्यारह को भी इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस प्रतिशत हो रहा है, तो बारह का बीस प्रतिशत बारह दूनी चौबीस, अठारह हजार तब भी नहीं आएगा। चौदह परसेंट करेंगे तो वो वन नाइन्टी सिक्स लगभग डबल के करीब आ रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा option number A is correct.
ठीक है, इस तरीके से हम लोग निकाल सकते हैं। या अगर डायरेक्ट अगर करना भी है तो क्योंकि बारह बारह एक सौ चवालीस हो गया, एक सौ चवालीस प्रतिशत हुआ, तो बारह पाँच सौ का एक सौ चवालीस प्रतिशत निकाल लो। ओके, एक सौ पच्चीस के गुना एक सौ चवालीस से कर दो तो ये बारह पाँच सौ और ये आ जाएगा चार हज़ार और पच्चीस सौ के सौ, तो चार हज़ार पाँच हज़ार वो और चार पंजे बीस, तो देखो लगभग इतना ही आ जाएगा। और अगर इसको बेसिक से करना है तो हमारा प्रिंसिपल हो गया बारह पाँच सौ रेट इनटू टाइम इंटू एक अपॉन में हंड्रेड बराबर किसके हो जाएगा, ये हो जाएगा अठारह हज़ार के। ठीक है, तो ये हमारा इंटरेस्ट आ जाएगा, यहाँ से हम लोग निकाल सकते हैं। अगला प्रश्न है, कहता है a cube stretched to increase its size, the diagonal of a cube is increase by fifty percent. एक कोई क्यूब है उसका डायगोनल, ओके, अब देखो ध्यान दो, डायगोनल क्या होता है, जो रूम के अंदर, ये क्वेश्चन इसमें दो तरीके के आएँगे, वो कहेगा एक किस लेंथ का बाँस या छड़ या सरिया एक कमरे के अंदर रखा जा सकता है। तो इसके लिए आप लोग को अपने रूम के अंदर इमेजिन करना पड़ेगा कि एक रूम है तो आप किस तरीके से सबसे मैक्सिमम लेंथ का आप सरिया, बाँस या छड़ कुछ भी रख सकते हो। तो वो क्या आएगा, जो आपका एक अपर कॉर्नर होगा और उससे जो फर्श का कॉर्नर होगा वो वाली चीज़ होगी। तो इसका जो डायगोनल ऑफ ए क्यूब का फॉर्मूला होता है, ए मतलब L square B square H square का, आ, एक मिनट पहले वॉल्यूम का हम लोग कर लेते हैं। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है क्या, साइड क्यूब या इसको ए क्यूब लिखा जाता है, और इसी तरीके से डायगोनल का होता है रूट थ्री ए। ये क्यूब में हो जाता है, अगर क्यूबॉइड में लिखते हैं तो इसको L square plus B square plus H square लिख देते हैं, बट यही जब क्यूब की बारी आती है तो ये क्या आ जाता है, ए स्क्वायर ए स्क्वायर, ये ए स्क्वायर आ जाता है। तो इसको क्या करेंगे, ये रूट थ्री ए स्क्वायर आ जाता है, तो ये ए क्योंकि स्क्वायर है तो ये रूट से बाहर आ जाता है, और इसको हम लोग ऐसे लिख देते हैं रूट थ्री ए। तो डायगोनल होता है रूट थ्री ए क्यूब का। तो यहाँ से ए की वैल्यू क्या आ गई, ए की वैल्यू क्या आ गई, डायगोनल अपॉन में रूट थ्री आ गई। अब देखिए volume is what, A cube, volume का फॉर्मूला तो ए क्यूब का है, तो A cube means D cube, आ, हम इसको लिख सकते हैं, यहाँ पे हमारा ये वॉल्यूम आ जाएगा, एक मिनट, ए क्यूब दे रखा है, ए की वैल्यू आ गई हमारी d by root three, means ये आ जाएगा d cube upon root three का क्यूब, तो हम इसको लिख सकते हैं थ्री रूट थ्री आ जाएगा, d cube by root three. अब इसने कहा है the diagonal of a cube increases by fifty percent. देखो जो भी डायगोनल था पहले उसके नीचे तो हमेशा यही रहेगा क्योंकि वॉल्यूम का फॉर्मूला हो गया d cube by root three. अगर टेन था, लेट अगर हम, क्योंकि हमें कुछ ना कुछ तो वैल्यू लेनी पड़ेगी, टेन लिया तो ये कितना आ जाएगा, टेन का क्यूब थाउजेंड आ जाएगा। ओके, अब फिफ्टी परसेंट इंक्रीज मीन्स वो कितना हो गया, पंद्रह हो गया, तो पंद्रह का क्यूब क्या होता है, तैंतीस पिछहत्तर होता है। अब देखो हजार से, क्योंकि अपॉन में तो यही रहना है, जो पहले वॉल्यूम आएगा उसका क्या आएगा, इसकी वैल्यू क्या आएगी, thousand upon three root three. जो अब आएगी उसका क्या आएगा, three three seven five upon three root three. तो बढ़ कितना गया, टू टू सेवन फाइव बढ़ गया। Okay sorry two three seven five बढ़ गया, तो थाउजेंड से टू थ्री सेवन फाइव बढ़ गया, मीन्स डायरेक्ट कितना प्रतिशत बढ़ गया, दो सौ सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई। आप यहाँ से कितना बढ़ा वो निकाल सकते हो अपॉन में, जिससे कंपैरिजन वो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, तो यू विल सी। और यहाँ पे देखो डायरेक्ट भी देख सकते हो, हजार से तैंतीस तो बढ़ा कितना टू थ्री सेवन फाइव, तो two three seven point five percent ये हमारा आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन इस बार, अ, 2019 में एक बार डी, एक DSSSB के पेपर में आया हुआ है। वैसे नॉर्मली काफ़ी दो गुना और तीन गुना करके दिया जाता है, ठीक है, बट इसमें इन लोगों ने कुछ ज़्यादा ही कंफ्यूज कर रखा था। कहता है the selling price is multiplied by six because of which the profit get multiplied by twenty six, find the original profit. Normally इसको हम कह सकते हैं कि जब जो सेलिंग प्राइस है अगर वो छः गुना हो गया तो प्रॉफिट ट्वेंटी सिक्स टाइम्स हो गया। ओके, तो हम पहले हम क्या लिखते हैं, प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है, selling price minus cost price होता है। अब इसने कहा कि जब सेलिंग प्राइस सिक्स टाइम्स हो गया, सेलिंग प्राइस सिक्स टाइम्स हो गया तो हमने सिक्स टाइम सेलिंग प्राइस को सिक्स टाइम्स कर दिया, बट सीपी तो हमारा क्या रहा, सेम रहा। तो ये जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट कितना हो गया, ट्वेंटी सिक्स टाइम्स हो गया, जैसा कि इसने इक्वेशन में कहा हमने एज इट इज कर लिया। अब हमें निकालना है, हमारे पास ये इक्वेशन है, क्या करें। देखो जब भी ऐसी सिचुएशन आ जाए, मैथ्स में इसीलिए कहा जाता है कि जो भी कहता है ना वो लिख लो, आगे का क्या करना है क्या नहीं करना वो आपको वहीं से दिखेगा। यहाँ पे कुछ कर नहीं सकते। प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है, प्रॉफिट जब भी निकलता है तो कैसे निकलता है, selling price minus cost price निकलता है। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से इस प्रॉफिट की जगह selling price minus cost price रख देते हैं, equals six S P minus C P. अब देखो ये क्या आ गया, twenty six S P minus twenty six C P. ये साथ के साथ जरूर करते रहें आप लोग, तभी समझ आएगा।
और इसको करके देखना पड़ेगा आप लोग को, अदरवाइज ये समझ में नहीं आएगा। जब भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे, दो गुना है और ये तीन गुना हो जाता है, अगर ये चार गुना होता है तो ये दस गुना हो जाता है। यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए मल्टीप्लाइड बाई सिक्स लिखा गया है। नॉर्मली क्वेश्चन में दिया रहता है यदि सेलिंग प्राइस छह गुना हो जाता है तो उसका प्रॉफिट ट्वेंटी सिक्स गुना हो जाता है, ट्वेंटी सिक्स टाइम्स हो जाता है। तो बच्चे फिर भी कर लेते हैं, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा है। अब देखिए छब्बीस एसपी, ये सिक्स एसपी इधर आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, ट्वेंटी एसपी हो जाएगा। ये ट्वेंटी सिक्स एसपी उधर चला जाएगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव सीपी आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे हमारे पास क्या है कि ट्वेंटी का एसपी बराबर है पच्चीस के सीपी के, तो हम प्रॉफिट या लॉस तब तक नहीं निकाल सकते जब तक हम सेम आर्टिकल खरीदें और सेम आर्टिकल ना बेचें। तो अगर हम मान ले एक आर्टिकल को एक में खरीदा है तो बीस को कितने में बेचेंगे, यहाँ पे ट्वेंटी का एसपी बराबर एक को हमने एक में खरीदा है तो पच्चीस का सीपी मीन्स क्या आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। यहां से हमारे पास क्या निकला कि बीस को उसने बेचा पच्चीस में, अब बीस को खरीदा कितने में होगा, तो जब हमने एक का एक माना है तो बीस का कितना हो जाएगा, बीस। अब देखो ये वाली यूनिट हमारे पास सेम आ गई, खरीदा, सॉरी खरीदा बीस में, बेचा पच्चीस में, प्रॉफिट कितने का, पांच का प्रॉफिट किस पर, बीस पर। One by four means twenty five percent is the required answer. Option number C is correct. I know काफी बच्चे कह रहे होंगे कि टफ क्वेश्चन है, देखो है tough question no doubt, but एक दो क्वेश्चन ऐसे ही टाइप के आप लोग खुद से वो कर लोगे, मिल जाएंगे, कर लोगे, इजी लगने लगेगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कहता है the salaries of X and Y are in the ratio of four is to five. If the salaries are increased by five thousand each, then the ratio becomes thirteen is to fifteen. सबसे पहला और आसान तरीका, ऑप्शन लेकर के देख लो, ठीक है। इसने कहा find the salary of X। अगर X की सैलरी छह हजार, तो अगर ये हमने छह हजार ले रहे हैं क्योंकि चार हजार और दस हजार के बीच में छह हजार और आठ हजार है। अगर हम छह हजार ले रहे हैं तो Y की सैलरी कितनी आ गई, साढ़े सात हजार आ गई, क्योंकि उसने चार और पांच के रेशियो में दिया गया है। अब इसने कहा कि पांच हजार बढ़ा दिया गया तो ये हो गया ग्यारह हजार, और ये पांच हजार बढ़ा दिया तो ये हो गया ग्यारह हजार, और ये हो गया सात पांच बारह, साढ़े बारह। ओके, क्या इनके बीच में तेरह पंद्रह का रेशियो आ रहा है? नहीं आ रहा। छोड़ो इसको, आगे बढ़ते हैं। आठ हजार को चेक करो। अब देखो अगर ये आठ हजार है, एक्स आठ हजार है, तो वाई कितना है, दस हजार होगा। ओके, क्योंकि चार और पांच का रेशियो है। अब इसने क्या कहा कि ये पांच हजार बढ़, दोनों पांच हजार बढ़ गए, तो ये हो गया तेरह हजार और ये हो गया पंद्रह हजार। अब देखो इनके बीच का रेशियो क्या आ रहा है, तेरह पंद्रह आ रहा है। मीन्स हमारा ऑप्शन यहाँ पे, हमारी जो इक्वेशन है वो सेटिस्फाई हो गई। Option number D is correct यहाँ पे, तो eight thousand is the required answer. अगर वैसे करना है तो देखो फोर एक्स और अपॉन में फाइव एक्स हमें दिया गया है, दोनों को फाइव थाउजेंड ऐड कर दिया तो इनका रेशियो क्या हो जाता है, थर्टीन इज टू फिफ्टीन। बस इस इक्वेशन को सॉल्व करो, तुम्हारा आंसर आ जाएगा। अदरवाइज ये ऑप्शन का तरीका बेस्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न कहता है एक टेबल आपको यहां पर शो की गई है, by how much did the expenditure in 2016 increases from 2015। 2015 से 2016 में एक्सपेंडिचर कितना बढ़ गया, तो जोड़ लो भाई, पहले 2015 का एक्सपेंडिचर जोड़ लो, तो नौ सात सोलह दूनी बत्तीस और एक तैंतीस, दो पैंतीस, दस पैंतालीस, पाँच पचास और ये साठ। तो ये 2015 का टोटल एक्सपेंडिचर कितना आ गया, ये आ गया हमारा एक छः लाख आ गया। ओके, अब 2016 का जोड़ लेते हैं, तो दो बीस तीन चार पाँच छः सात साढ़े सात आ गया, ये सात लाख पचास हजार आ गया। अब इसने क्या कहा है कि भाई how much did the expenditure, percentage में हमें निकालना है, तो कितना बढ़ गया, डेढ़ लाख बढ़ गया। ओके, डेढ़ लाख बढ़ गया किस पर, छह लाख पे, तो छह लाख पे इसका मतलब क्या हो गया, ये वन बाई फोर बढ़ गया, वन बाई फोर का मतलब कितने प्रतिशत आ गया, पच्चीस प्रतिशत हमारा ये आंसर आ गया। Option number C is correct. Next question देखते हैं। ओके, टाइम एंड वर्क में ऐसा क्वेश्चन अभी तक नहीं आया है, तो इसलिए हम लोग पहले इसको समझते हैं। देखिए कहता है Z alone can do a work in 240 days। ठीक है, हमें ये दे दिया कि Z करता है 240 डेज में। अब हम, हमें नॉर्मली क्या दिया रहता था कि डेज दिया रहता था, हमें एफिशिएंसी निकालनी रहती थी, बट यहाँ पे क्या किया है इस प्रश्न में कि एफिशिएंसी दे दी है। कहता Y is twice efficient as Z। Okay, means अगर Z एक काम करता है तो Y कितना करेगा, ट्वाइस एफिशिएंट है, मीन्स वो दो काम करेगा। जो एफिशिएंसी हम लोग इस तरीके से ट्री बना करके निकालते थे वो एफिशिएंसी यहां पर दी गई है। Now X is 1.5 times as efficient as Y, means X जो है Y का डेढ़ गुना एफिशिएंट है, मीन्स वो उससे डेढ़ गुना ज्यादा काम करेगा, तो दो का डेढ़ गुना कितना आ गया, तीन आ गया। मीन्स अगर Z एक काम करता है तो Y दो करेगा और X तीन करेगा। अब देखो Z कर रहा है 240 दिन में, तो Y करेगा इसी काम को 120 दिन में, क्योंकि ये तो एक दिन में दो काम कर ले रहा है। ये एक कर रहा था तो ये 240 दिन में, Y दो कर रहा है तो ये 120 दिन में, और X इसी काम को कर लेगा तीन अठे चौबीस, यानी कि 80 दिन में। अब प्रश्न क्या पूछा है, how many days will they together take to do the work. अब हमारे पास अगर इन तीनों का एलसीएम देखें तो कितना आ जाएगा, 24 ही आ जाएगा, और इन तीनों की एफिशिएंसी हमारे पास है, तीन दो पाँच और एक छः, टोटल काम कितना करना है 240, तो इस काम को करने में कितना समय लगेगा छः चौक चौबीस। Option number D is correct, क्योंकि ये एफिशिएंसी हमारे पास आई गई है तो हमें आगे यहाँ पे निकालने की जरूरत है नहीं। अगला प्रश्न देखते हैं, कहता find the product of the digit of largest four digit number divisible by this this and this. बारह, अठारह और सत्ताईस से डिवाइड होने वाले लार्जेस्ट चार डिजिट नंबर के प्रोडक्ट को हमें बताना है। तो हमें सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा कि बारह, अट्ठाईस, अठारह और सत्ताईस से डिवाइड होने वाला पहले हमें नंबर निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम इसका एलसीएम निकालते हैं, दो छः दो निम और ये सत्ताईस, दो तिया नौ सत्ताईस और ये तीन तिया नौ तिया सत्ताईस ही आ जाएगा। तो सत्ताईस चौके एक सौ आठ आ गया, मीन्स ये हमारा वन जीरो एट आ गया। अब ये 108 तो 12 18 27 से भाग हो रहे हैं, जो इसके मल्टीपल होंगे वो ऑब्वियसली बात है इन तीनों को डिवाइड करेगा। अब हम निकाल लेते हैं लार्जेस्ट चार डिजिट नंबर इज 9999, हम इसको 108 से डिवाइड करके देखते हैं तो नौ अठे बहत्तर, ये आ गया 972, दो और सात नौ, सात और दो नौ, ये खत्म, टू सेवन नाइन, अठारह आठ दूनी सोलह, दो सौ सोलह, सोलह छः और तीन नौ, एक और छः, मीन्स तिरसठ। अब देखिए एग्जैक्टली डिवाइड होने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे रिमाइंडर जीरो लाना है। एक तरीका हम इतना जोड़ दे कि यहाँ पर 108 आ जाए, बट एक जोड़ते ही ये 5 डिजिट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो दूसरा तरीका हम इस 63 को एलिमिनेट कर देते हैं, तो माइनस कर देते हैं इसमें से। तो 9999 में से हमने 63 माइनस किया तो ये 9 में से 3 गए 6, 6 और 3 9, मीन्स 9936 वो नंबर है जो कि लार्जेस्ट चार डिजिट नंबर है जो 12, 18 और 27 से डिवाइड हो जाएगा। अब इसने कहा कि प्रोडक्ट निकालना है, तो प्रोडक्ट निकाल देते हैं, छह तिया अठारह और नौ ने इक्यासी, इक्यासी को हमारा अठारह से गुना कर लेंगे, अठारह एकम अठारह, देखो लास्ट में आठ इसी में है तो यहीं पर हमारा क्वेश्चन खत्म हो गया, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है, स्टिल यहाँ पे कर लेते हैं। अठारह एकम अठारह, आठ हासिल लगे ए, एक, अठारह अठ एक सौ चवालीस और एक एक सौ पैंतालीस, one four five eight is the required answer. अगला प्रश्न है, कहता है a car covers a distance of 720 kilometre in 8 hours, by how much should its speed increase to match the speed of a train which cover 600 kilometres in 5 hours. तो कितनी स्पीड बढ़ाएँ ताकि वो उसकी स्पीड को मैच कर पाए। ओके, काफी सिंपल क्वेश्चन दे दिया ये तो। 720 8 घंटे में कर रहा है, मीन्स उसकी स्पीड क्या आ गई 90 किलोमीटर पर आवर।
ये 600 पाँच घंटे में कर रहा है, मीन्स इसकी स्पीड क्या आ गई? 120 किलोमीटर पर आवर। अब इसकी स्पीड को मैच करने के लिए कितनी स्पीड बढ़ाने की ज़रूरत है? 30 की। किस पर बढ़ाएगा? वो तो अपनी एग्जिस्टिंग स्पीड पर बढ़ाएगा। 30 upon ninety means one by three means thirty three is to three three percent, या ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट है। तो आई होप कि जो भी क्वेश्चंस आज कराए हैं ये क्लियर हो, हुए होंगे। थोड़े से टफ क्वेश्चंस थे, बट ये आप लोग की प्रॉब्लम्स ही थी और कुछ प्रीवियस पेपर्स के क्वेश्चन हैं, मैंने अपनी तरफ से इसमें नहीं लिया था, तो इसको कर लेना ज़रूर बहुत अच्छे से। जो प्रॉब्लम आती है कमेंट में आ, शेयर करो, फिर से उस पर हम लोग डिस्कस डिस्कस करेंगे। Thank you for today.